दोस्तों, आज के Is Video Me हम बात करेंगे कि अगर आपका भी Post Office में सुकन्या समृद्धि अकाउंट है तो आप किस तरह से जो है घर बैठे ही अपने मोबाइल के द्वारा अपना सुकन्या समृद्धि अकाउंट का जो है मिनी स्टेटमेंट किस तरह से चेक कर सकते हो। यानी आप किस तरह से चेक कर सकते हो कि आपने जो है इसमें कब कब कितने रुपए जो है इसमें डा, डाले हैं सुकन्या समृद्धि अकाउंट में। तो मैं सुकन्या समृद्धि अकाउंट का मिनी स्टेटमेंट चेक करने का जो है कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देख के आप भी जो है अपने सुकन्या समृद्धि अकाउंट का मिनी स्टेटमेंट जो है इस तरह से ईजिली चेक करें। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। दोस्तों, सुकन्या समृद्धि अकाउंट का जो है मिनी स्टेटमेंट चेक करने के लिए आप जो भी ब्राउज़र यूज कर रहे हो, चाहे आपके पास फ़ोन हो या फिर लैपटॉप हो, इसमें आप जो भी ब्राउज़र यूज कर रहे हो, सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र का जो है सर्च बॉक्स को ओपन कर लेना है। ब्राउज़र के सर्च बॉक्स को ओपन करने के बाद आपको इसके सर्च बॉक्स में टाइप कर लेना है इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक। ये भी जो है Post Office का ही बैंक होता है। तो आपको सबसे पहले जो है सर्च बॉक्स में इंडिया पोस्ट पे, पेमेंट बैंक को टाइप करके इसको सर्च कर लेना है। जैसे ही आप इसको सर्च करोगे, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की जो वेबसाइट है वो खुल के आपके सामने शो हो जाएगी। अभी इस तरह से जो है वेबसाइट का जो है पेज आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। अभी हमारे को क्या करना है कि इस पेज को जो है ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप ऊपर की तरफ स्क्रॉल करोगे, इसमें इंडिया पोस्ट पे, पेमेंट बैंक की जो एक सर्विस का ऑप्शन आ जाएगा, वहाँ पर जाके और हमारे को क्लिक कर देना है। तो आपको पेज को जो है ऊपर की तरफ जो है स्क्रॉल करते रहना है और यहाँ पर आप देख सकते हो एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा service through IPPB India post. तो ये जो ऑप्शन है इस ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही जो है नेक्स्ट पेज जो है हमारे सामने खुल के शो हो जाएगा। तो फिर जो है इस तरह से जो है नेक्स्ट पेज हमारे सामने खुल के शो हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हो सर्विस थ्रू IPPB का ऑप्शन है, इसमें दो ऑप्शन दे रखे हैं। तो इसमें जो नीचे वाले ऑप्शन दे रखे हैं POSB payments using IPPB, जो नीचे वाला ऑप्शन है इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे, क्लिक करते ही जो है आप एक नेक्स्ट पेज में चले जाओगे और वो नेक्स्ट पेज का इंटरफेस आपके सामने इस तरह से खुल के शो हो जाएगा। तो इस तरह से आपके सामने एक नेक्स्ट पेज शो हो जाएगा। इस पेज को आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। इसमें जो थ्री लाइन बनी हुई है, थ्री लाइन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे थ्री लाइन के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करोगे, इसमें कई सारे ऑप्शन आपके सामने खुल के शो हो जाएंगे। तो इसमें एक पेमेंट्स का ऑप्शन है, पेमेंट्स वाले ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। जैसे मैं पेमेंट्स वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, इसमें फिर कई ऑप्शन आ जाएंगे, जैसे bill payment, fund transfer, direct benefit transfer. तो इसमें एक आपको ऑप्शन मिल जाएगा डीओपी प्रोडक्ट पेमेंट। जो डीओपी प्रोडक्ट पे, पेमेंट का जो ऑप्शन है इसके ऊपर हमारे को क्लिक करना है। जैसे ही मैं डीओपी प्रोडक्ट पेमेंट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही फिर जो है इस तरह का वेबसाइट का इंटरफेस आ जाएगा। इसमें आप देख सकते हो एक ऑप्शन दिया हुआ है क्लिक here फिर sorry click here for POSB सेवा ई पासबुक का ये जो ऑप्शन है इसके ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। तो ये जो ऑप्शन है इसके ऊपर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा, क्लिक करते ही फिर इस तरह का जो है एक लिंक आएगा, इसके हमारे को ओके कर देना है। तो मैं इसको ओके कर देता हूँ। ओके करते ही जो है नेक्स्ट पेज हमारे सामने जो है इस तरह का खुल के शो हो जाएगा। तो इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले लॉगिन होना है। लॉगिन होने के लिए आपको अपना मोबाइल नंबर और जो नीचे कैप्चा दिया हुआ है वो कैप्चा वाले बॉक्स में आपको कैप्चा डाल देना है और कैप्चा डालने के बाद नीचे जो लॉगिन का ऑप्शन दिया हुआ है वो आपको इसमें लॉगिन हो जाना है। तो मैं मेरा मोबाइल नंबर डाल देता हूँ और जो कैप्चा दिया हुआ है वो कैप्चा में कैप्चा वाले बॉक्स में एंटर करके और लॉगिन हो जाता हूँ। जैसे ही आप लॉगिन हो जाओगे, आपने जो मोबाइल नंबर इसमें एंटर किया है उसके ऊपर एक ओटीपी चली जाएगी सिक्स डिजिट की। तो वो ओटीपी आपको जो है, ये जो ओटीपी के बॉक्स बने हुए हैं यहाँ पर वो ओटीपी आपको डालना है और ओटीपी डालने के बाद नीचे जो सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है आपको इसको सबमिट कर देना है। तो मैंने ओटीपी डाल दी है। ओटीपी डालने के बाद मैं जो है इसको सबमिट कर देता हूँ। तो जैसे ही मैं सबमिट करूंगा, सबमिट करते ही फिर मेरे सामने इस तरह का जो है पेज आ जाएगा, POSB e passbook click here. जो क्लिक here का ऑप्शन दिया हुआ है इस क्लिक here वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं क्लिक here के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही आप देख सकते हो इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। स्कीम नाम, account number, registered mobile number, enter captcha और कंटिन्यू कर देना है। तो स्कीम नाम में जाके आपको क्या करना है, इसको जो है सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हो कि आप घर बैठे ही पोस्ट, Post Office की ये, ये सेवा, जैसे post office saving account, post office की आरडी, Post Office की टाइम डिपॉजिट, एमआईएस और senior citizen saving scheme, PPF और SSA यानी सुकन्या समृद्धि, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, किसान विकास पत्र। ये जो Post Office की जो स्कीम है, आप इतने का जो है मिनी स्टेटमेंट और बैलेंस जो है बहुत ही ईजिली इसको सेलेक्ट करके और पता कर सकते हो। तो अभी हमारे को जो है Is Video Me हमारे को सुकन्या समृद्धि अकाउंट का जो है मिनी स्टेटमेंट पता करना है, तो मैं इसके ऊपर जो है क्लिक कर देता हूँ। अगर आपको कोई और कुछ पता करना हो तो आप जो है उसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपका जो सुकन्या समृद्धि अकाउंट का जो अकाउंट नंबर है वो अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर एंटर कर देना है, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपको एंटर कर देना है और जो कैप्चा दिया हुआ है वो कैप्चा आपको जो कैप्चा वाला बॉक्स बना हुआ है इंटर कैप्चा का, उसमें आपको ये कैप्चा डाल के और इसको जो है कंटिन्यू कर देना है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है Post Office की किसी भी स्कीम का जो है मिनी स्टेटमेंट जो है इस तरह से जो है ईजिली पता कर सकते हो, चाहे सुकन्या समृद्धि योजना हो, चाहे पीपीएफ हो, चाहे कुछ भी हो। तो इस तरह से आप बड़ी आसानी से जो है पता कर सकते हो। मैंने जो है इसको कंटिन्यू कर दिया है। कंटिन्यू करने के बाद पेज लोडिंग होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। फिर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी चली जाएगी सिक्स डिजिट की। वो ओटीपी आपको ओटीपी वाले बॉक्स में जो है एंटर करना है और एंटर करने के बाद में नीचे जो वेरीफाई का ऑप्शन दिया हुआ है आपको जो है वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। देख सकते हो दोस्तों दो ऑप्शन आ गए, बैलेंस इंक्वायरी करना है तो फर्स्ट वाला, या फिर जो है आपको मिनी स्टेटमेंट जानना है तो सेकंड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो मेरे को मिनी स्टेटमेंट पता करना है तो मिनी स्टेटमेंट के ऑप्शन के ऊपर इसमें क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही आप क्लिक करोगे इस तरह का मिनी स्टेटमेंट का पेज आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करके और आप जो है पूरा आप देख सकते हो कि आपने कब कब जो है इसमें पैसे डिपॉजिट किए हैं, किससे पैसे डिपॉजिट किए हैं और कितने रुपए जो है इसमें डिपॉजिट किए हैं। ऊपर दोस्तों एक डाउनलोड का ऑप्शन दिया हुआ है, डाउनलोड वाले ऑप्शन के ऊपर आप जो है क्लिक करके और जो है अपने मिनी स्टेटमेंट को डाउनलोड भी कर सकते हो। मैंने डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है। जैसे ही मैं क्लिक करूंगा फिर जो है पीडीएफ में खोलने के लिए बोल रहा है, तो मैं पीडीएफ को लेता हूं और इस तरह से दोस्तों आप जो है बड़ी ही आसानी से इसको पता कर सकते हो कि आपने कब कब जो है इसमें रुपए जो है ट्रांसफ़र किए, कितने रुपए ट्रांसफ़र किए हैं। Post Office की तरफ से अगर आपको सुकन्या समृद्धि पर इंटरेस्ट मिला है तो वो इंटरेस्ट भी यहाँ पर आप देख सकते हो कि इंटरेस्ट भी मेरे को मिला है, तो वो इंटरेस्ट भी यहाँ पर जो है शो कर देगा। तो इस तरह से दोस्तों आप बड़ी ही आसानी से जो है अपने सुकन्या समृद्धि अकाउंट का जो है मिनी स्टेटमेंट देख सकते हो। वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो देखने के लिए सभी का धन्यवाद। Thank you. दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.